अस्सलाम वालेकुम जी, this is me Aaqsanoman, welcome back to my YouTube channel. तो जी आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं most TikTok viral foundation. TikTok क्या हर जगह पे ये फाउंडेशन वायरल हुई हुई है। तो मोस्ट रिक्वेस्टेड वीडियो थी मेरे जी इंस्टाग्राम पे, बेशुमार मैसेजेस रिसीव हुए कि जी इस प्रोडक्ट का आप ही रिव्यू करते हैं। तो जी हम बात कर रहे हैं जी Sunisa फाउंडेशन की। तो जी मोस्ट वायरल प्रोडक्ट है ये, most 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 viral product, Chinese product है। कोरियन लोग और चाइनीज़ ये बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं और वाटरप्रूफ है अपने क्लेम के हिसाब से, और अपने क्लेम के हिसाब से जी ग्लास स्किन प्रोवाइड करेगा आपके, मतलब बहुत ज़्यादा मतलब फेस पे कोई इश्यूज़ हैं, गड्ढे हैं, ये हैं वो है, उनको भी जी ये कवर करेगा। चलिए जी देखते हैं क्या ये फाउंडेशन इतना काम करती है नहीं, अप्लाई करके देखेंगे और देखेंगे क्या इनके क्लेम दुरुस्त हैं, क्या ये वाकई वाटरप्रूफ है भी या नहीं। इसको खोलते हैं और सबसे पहले देखते हैं इसके अंदर से क्या क्या निकलता है। वैसे मैं तो देख चुकी हूँ, लेकिन चले आपको दिखाना है। इसका डिब्बा है, डिब्बे के अंदर से ये देखो छोटी सी क्यूटी सी ये है जी फाउंडेशन, ठीक है। और इसके साथ इसके अंदर से निकला है जी ये, ये क्या है, ये है जी इसका I guess applicator. Yes it's applicator mushroom type बना हुआ है। वैसे इसकी पैकेजिंग बहुत अच्छी है यार, ये देखो, मतलब ये ऐसे और इसके अंदर ये, यार इसकी पैकेजिंग मुझे बहुत, ये बड़ा क्यूट सा छोटू सा है। और ये रही जी हमारी फाउंडेशन जिसको हम खोल के देखते हैं। ये सीन क्या है जी इसका, इसको इसका ये भी एक सीन है कि जी इसको हम डिप करेंगे तो ये साइज़ में भर जाएगा। अब हम इसको यू इसके अंदर डालते हैं, थोड़ी देर के लिए डिप करते हैं तो देखते हैं क्या ये साइज़ में भरा होता है कि नहीं होता। तो जी मुझे काफ़ी टाइम हो चुका है इसको डिप किए हुए, काफ़ी टाइम नहीं मतलब कुछ देर हुई है, वन वन टू मिनट्स हुए होंगे, लेकिन ऐसे कोई इतना साइज़ ये इंक्रीज़ नहीं हुआ इसका। लेकिन ये है कि ये बहुत सॉफ्ट है, ये देखो, ठीक है, जितना भी साइज़ इसका इंक्रीज़ हुआ है, ठीक है भाई। अब हम इसको यूज़ करेंगे, इसको अच्छे से हमने जो है ना निचोड़ लेना है। अच्छे से निचोड़ लिया इसको, थोड़ा सा न्यू भी इसके जो एक्सेस है पानी का वो निकल सके। लेकिन ये है कि ये जो है ना बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो चुका है, ये देखो बहुत बहुत ज़्यादा ये सॉफ्ट हो चुका है डिप करने के बाद। पहले थोड़ा सा हार्ड था, लेकिन अब चूँकि ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो चुका है। तो ये तो हमारा हो चुका है जी रेडी। अब हम यूज़ स्टार्ट करेंगे Sunisa फाउंडेशन। मैं एक बात पहले बता दूं, कोई ऐसे इसके अंदर वो नहीं आते शेड्स के जी हमें ये शेड मिल जाएगा वो शेड मिल जाएगा, तो शेड हमारे पास कोई इसके अंदर अवेलेबल नहीं है। तो हम इसको खोलते हैं, पैकेजिंग इसकी खोलते हैं। तो जी सबसे पहले तो ये है, इसके अंदर I don't know, ये देखो, ये पता नहीं यार क्या ये लीकेज सी हुई हुई है इसके अंदर। साफ़ करने के बाद हम इसको देखेंगे कि इसको मसला क्या है। पहले कोई पुल शुल नहीं, वैसे तो ये ठीक है। ये देखो ऐसे, ये इस तरह से अंदर क्रीमी फॉर्म में है। ये देखो क्रीमी फॉर्म में है, मेरे ख्याल से इसी का ही कोई लिक्विड शिक्विड था जो बाहर आया हुआ था। अच्छा कि जैसा कि मैं आपको दिखा चुकी हूँ कि इसके नीचे फाउंडेशन कैसी है। अच्छा यहाँ पे एक पुल का बटन है, ठीक है, इसको हमने पुल करना है तो ये देखें इस तरह से खुल जाएगा। इसके अंदर भी एक उन्होंने वो रखा हुआ है सेफ्टी के लिए, बहुत अच्छी चीज़ है। अब इसको भी हल्का सा हम नीट कर लेते हैं। अच्छा अब इसका हमने क्या करना है कि जब हम इसको हल्का सा प्रेस करेंगे ना, ये देखो ऐसे, तो फाउंडेशन बाहर आ जाएगी। ये देख रहे हो, ये, ये देखो फाउंडेशन सारी बाहर आ चुकी है। अब हम क्या करेंगे, अब हम इसके साथ एप्लीकेटर के साथ इस फाउंडेशन को करेंगे यूज़। मेरे चेहरे पे कुछ भी नहीं लगा। अगर आप ये देखो तो लाइट लाइट से ये देखो डार्क सर्कल्स हैं मेरे हल्के से, यहाँ से करेक्शन मैं हमेशा करती हूँ जब भी मेकअप करती हूँ। तो हम इसकी डायरेक्ट एप्लीकेशन करेंगे। डायरेक्ट एप्लीकेशन इसलिए करेंगे हमें पता लगे ना करेक्टिंग क्रीम है, क्या ये हमारे फ्लॉस को कवर कर रही है या नहीं कर रही, क्या ये हमारे डार्क सर्कल्स को ख़त्म कर रही है कि नहीं कर रही है। और हल्का सा अच्छा जी ऐसे प्रे ओ तेरी बाहर निकल आई इथों। अच्छा ये चूँकि मैं बहुत ज़्यादा जज्बाती हो गई थी इसके साथ, आपने ज़रा प्यार से इसको ऐसे इस्तेमाल करना है। ये देखो इस पर आ जाएगी और ये बहुत ज़्यादा आ चुकी है यार। मैं इसको ना थोड़ा सा इधर निकाल लेती हूँ। करते हैं एप्लीकेशन, और एक साइड पे अभी हम अप्लाई करेंगे, ठीक है, ताकि आपको पता लगे। और दूसरी साइड पे मैं अभी एप्लीकेशन नहीं कर रही। अभी हम हाफ चेहरे पे अप्लाई करते हैं। हाफ चेहरे पे अप्लाई करने के बाद हम देखते हैं कि क्या मिलता है हमें। एक चीज़ मुझे ये लग रही है कि यार ये फाउंडेशन ना बहुत चट्टी है। एक चीज़ मैं बता दूं कि जो लोग फेयर है ना, अगर ये चीज़ अच्छी निकली और ये फाउंडेशन अच्छी निकली तो एक चीज़ मैं बता दूं कि जो लोग फेयर हैं ये सिर्फ उनके लिए ही फाउंडेशन है, ठीक है। आप अगर आपका स्किन थोड़ी सी मतलब टोन डार्क है या कुछ भी है तो ये डायरेक्ट एप्लीकेशन आप इसकी नहीं कर सकते क्योंकि ये बहुत वाइट फाउंडेशन है। मैं तो अभी से अपने आप को भूत लग रही हूँ कसम से। सोच रही हूँ कि इधर भी लगा लूँ ताकि मुझे पता तो लगे इक्वल हुआ है कि नहीं हुआ। अच्छा जी, मैंने ना कुछ अच्छे से इसको डैब किया है। अगर आप यहाँ से देखो इधर से, तो यहाँ से एक ये मुझे शाइनी लुक दे रही है, एक अच्छी सी शाइनी लुक प्रोवाइड कर रही है। जबकि यहाँ पे देखो मेरी कोई फाउंडेशन नहीं है। तो यहाँ का रिज़ल्ट चेक करो और यहाँ का करो। एक चीज़ मैं बता दूँ, इसने मेरे डार्क सर्कल्स को किया है कवर, लेकिन एक्सट्रीम लेवल का नहीं किया। अगर आपके बहुत एक्सट्रीम डार्क सर्कल्स हैं ना तो ये आपके लिए नहीं है, आपको करेक्टिंग करनी ही पड़ेगी। अब मैं इस कैमरे के अलावा अगर मैं अपने मिरर में यहाँ से देखूँ तो यहाँ से देखने के बाद मुझे एक चीज़ जो नज़र आ रही है वो शीशे में, वो ये आ रही है कि मतलब मैंने फाउंडेशन की एप्लीकेशन की है बट बस इस तरह मुझे कुछ फील नहीं हो रहा कि मैंने कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लगाया है, ठीक है। यहाँ से मुझे वाइट टोन ज़्यादा लग रही है, लेकिन यहाँ पे मेरी टोन इतनी ज़्यादा वाइट नहीं लग रही क्योंकि ये अच्छे से ब्लेंड हो चुकी है। अब मैं क्या करती हूँ, अब मैं अपनी दूसरी साइड पे भी लगाती हूँ। वैसे मैं कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इससे एक्सपेक्ट तो नहीं कर रही, ठीक है। यहाँ पे और ले लेंगे हम, एक्स्ट्रा नहीं मैं इससे एक्सपेक्ट कर रही क्योंकि भाई चाइना माल है, ठीक है। वो कहते ना कि चल गया तो चल गया, ते ना चलिया ते ना चलिया। अच्छा जी, इसको मैंने कुछ देर के लिए छोड़ा है और कुछ देर के लिए छोड़ने के बाद मैंने ये एक चीज़ नोट किया है कि ये थोड़ी देर बाद जो है वो सेटल्ड हो गया है, ठीक है। सेटल्ड होने के बाद एक चीज़ मैं आप लोगों को यहाँ पे ये बताती चलूँ कि जब मैं अपने कैमरे के अलावा यहाँ पे या किसी भी मिरर में देखती हूँ तो जो मैंने पहले कहा कि बहुत ज़्यादा ये वाइट फाउंडेशन है, ये कुछ है, तो ये वाइट फाउंडेशन टोन डाउन हो जाती है और ये हुई है टोन डाउन, ठीक है। क्योंकि अब आप देखो कि मैंने अपनी नेक पे नहीं लगाया, ठीक है। मेरी नेक और इधर का डिफरेंस बहुत ज़्यादा नहीं है, कैमरे में चूँकि लाइट है इसलिए बहुत ज़्यादा लग रहा होगा, बट जब मैं यहाँ पे देखूँ तो एक्स्ट्रा नहीं है। जब मैं इसको लगाऊंगी तो इसने कवर कर देना है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा डार्क स्किन टोन वाले नहीं लगा सकते, ठीक है। दूसरी चीज़ जो मुझे यहाँ पे समझ आई है कि एक्स्ट्रा कवरेज ये नहीं देगा। पहली बात मैं आप लोगों को ये बता दूं कि अगर आपके एक एक्सट्रीम डार्क सर्कल्स हैं तो आपने खाली सिर्फ ये लगा लिया, या आपकी स्किन पे कोई स्पॉट्स वगैरह हैं तो आपने खाली ये लगा दिया तो ये पूरा प्रॉपर कवर कर देगा, तो वो वाला सीन नहीं होने वाला। ये नॉर्मल सी चीज़ों को ज़रूर कवर कर देगा, ठीक है। इसके साथ साथ मैं आप लोगों को ये भी बता दूं कि ग्लास स्किन वाला जो इफेक्ट है वो येस, वो इसमें एक चीज़ है, वो ये है कि ये ना शाइन इसने मेरे चेहरे पे एक क्रिएट की है। जब मैं यहाँ पे देखती हूँ तो मुझे पता लगता है कि कोई मेरा मतलब लाइक चेहरा ना बहुत फ्रेश फ्रेश लग रहा है और कुछ शाइनी शाइनी लग रहा है, तो ये एक चीज़ इसकी बहुत अच्छी है। और दूसरी इसका ये स्पंज बहुत अच्छा है। फाउंडेशन तो हमने कंप्लीट कर दिया है, तो अब बाकी का मेकअप करके देखते हैं, तब तक देखते हैं कि क्या रिजल्ट्स इसके शो होते हैं हमें। अच्छा, बाकी का मेकअप करने से पहले ना पहले हम इसकी एक और चीज़ टेस्ट कर लें, और वो है जी पानी, ठीक है। क्योंकि ये क्लेम करते हैं कि ये वाटर प्रूफ है, तो हम अपने चेहरे पे लगाते हैं पानी ढेर सारा, ठीक है। उसके बाद देखते हैं क्या ये वाटर प्रूफ है कि नहीं। हम स्प्रे करते हैं अपने स्प्रे से, अच्छे से स्प्रे करूँगी मैं, ठीक है। आए इसलिए पानी डेग गया सारा। अच्छे से स्प्रे करने के बाद मैं देखती हूँ इसको अप्लाई करके, मेरा टिश्यू ये देख लो आप, देखो तो सारा प्लेन है। मैं इस साइड पे हाथ से करूँगी, इस साइड पे मैं करूँगी टिश्यू से। तो सबसे पहले हम टिश्यू से करते हैं, और टिश्यू से करने के बाद हम देखते हैं क्या ये फाउंडेशन उतरती है कि नहीं। नहीं, ये फाउंडेशन एज सच तो इस पे नहीं उतरी। ये देखो, अगर आप देखो तो ये फाउंडेशन यहाँ से तो बिल्कुल भी नहीं उतरी, मतलब टिश्यू के ऊपर ये फाउंडेशन नहीं उतर रही। तो इस बात का क्या मतलब है भाई कि ये वाकई में वाटर प्रूफ है? इसका मतलब इसको तो मेकअप रिमूवर से रिमूव करना पड़ेगा ना भाई ना। दो तीन दफ़ा टेस्ट कर लिया है, नहीं उतरती पई। चलो हूँ इंज करके देखने हैं। ये देखो पानी ओ नो मैन, ये देखो, देख रहे हो लाइव रिजल्ट्स चल रहे हैं, मैंने कैमरा इसलिए बंद नहीं किया। ये देखो पानी ना स्लिप हो रहा है, ये देखो, ये देखो एस एच नहीं भाई, नो नो नो, मतलब लाइक वाकई में अगर ये चीज़ तो इसकी बहुत अच्छी निकली तो कमाल हो जाएगा। लेकिन अगर आप ये देखो कि ये वाली साइड जिसको मैंने टिश्यू से किया था, ठीक है, जो टिश्यू से किया था वो ठीक है, मतलब उसको कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। लेकिन जो मैंने साइड यहाँ से जो मैंने हाथ से किया था, फाउंडेशन उतर के मेरे हाथ में नहीं आई। लेकिन अगर आप यहाँ से ये चीज़ नोट करो, हल्की सी यहाँ से मैं पीछे जाती हूँ तो अब आपको नज़र आएगा, ये देखो यहाँ से और यहाँ से मेरी फाउंडेशन ये स्किप हुई है, ठीक है, उतरी नहीं है लेकिन खुद ही से स्किप हुई है क्योंकि मेरे हाथों पे कुछ नहीं आया था। अब ਅਸੀਂ दोबारा अपनी फाउंडेशन लेने हैं और जहाँ से हमारी स्किप हुई थी वहाँ पे हम इसको अब वापस लगा लेते हैं, ठीक है। लगाने के बाद मैं अपना बाकी का सारा मेकअप करके तो आपको दिखाती हूँ। अच्छा, मैं जो है ना फेस पाउडर जो है ना मैं वो ऑन कैमरा आपको करके दिखाने लगी हूँ, वो इस वजह से मुझे पता लगे क्या ये ग्लास स्किन कहीं पाउडर के साथ ख़त्म तो नहीं हो रही। बाकी हम बाद में कर लेंगे। अब हम करेंगे इसका एक साइड पे पहले हम लगाएंगे अपना पाउडर, ठीक है। मैं वैसे मेबलिन का पाउडर यूज़ कर रही हूँ, आप जो भी यूज़ करते हैं आप उसको लगा कर देख लें। तो हम पहले लगाएंगे पाउडर और पाउडर की एप्लीकेशन के बाद आपको मैं एक चीज़ बता दूं कि अगर हम पाउडर लगा रहे हैं ना तो ये देखो यहाँ से पाउडर लगाने से ये देखो शाइन थोड़ी डिम हुई है, जबकि यहाँ पे नहीं है। देख रहे हो यहाँ पे एक शाइन है और यहाँ पे अगर आप देखो तो वो वाली शाइन नहीं है लेकिन है, मतलब प्रॉपर नहीं जाएगी, प्रॉपर इससे शाइन नहीं जा रही, बट यहाँ वाली ज़्यादा है। तो मेरे ख्याल से अगर इसकी हम अगर पाउडर ना लगाएं, बस अंडर आई अपने सेट कर लें और बाकी हम अपना मेकअप कर लें, तो I guess ये भी मतलब हो सकता है, ठीक है, ये भी पॉसिबल है क्योंकि ये वाली शाइन बहुत ज़्यादा मज़े की लग रही है। अच्छा जी, सो मैंने मेकअप कंप्लीट कर लिया। वैसे मैंने मेकअप में ऐसे कुछ नहीं किया, मैंने सिर्फ अपनी आईब्रो को साफ़ किया है। उसके बाद मैंने एक ब्लश लगाया, एक नॉर्मल प्यारा वाला ब्लश, और अपनी लिपस्टिक को मैंने ठीक किया, that's it. इसके अलावा मैंने कुछ नहीं किया क्योंकि मैं चाह रही हूँ कि आप लोगों के सामने जो फाउंडेशन का रियल रिज़ल्ट है वो रहे। तो ऑल एंड ऑल जो मैंने अभी तक एक्सपीरियंस किया है, अगर आप ये देखो तो it's a decent foundation, you know. Daily basis पे इसको यूज़ कर सकते हैं। जैसे समर आने वाले हैं तो समर में ये आपको फ़ायदा देगा क्योंकि वेट बहुत ज़्यादा होता है, इंसान पसीने बहुत आते हैं, हर चीज़। तो मैं जितना कम एक्सपेक्ट कर रही थी इस फाउंडेशन से, मतलब मैं बहुत ज़्यादा इस फाउंडेशन से एक्सपेक्टेशंस नहीं थी मेरी, उसके लिहाज से इसने मुझे बहुत अच्छे रिजल्ट्स दिए हैं। डेली बेसिस पे आप यूज़ कर सकते हो और लगाने के बाद कुछ ऐसा फील नहीं हो रहा कि जैसे मैंने अपने चेहरे पे कुछ you know थोप लिया है या कुछ ऐसा हो गया है। इसके अलावा जो एक चेहरे पे स्मूथनेस और एक शाइन का इफेक्ट है वो आता है। आधे परसेंट वाटर प्रूफ, आधा परसेंट नहीं भाई मैं हंड्रेड परसेंट ही कह दूंगी वाटर प्रूफ, क्योंकि वो ऐसे नहीं होने वाला था कुछ भी, कोई भी फाउंडेशन आप ले लो। तो yes it is water proof और एक अच्छी डिसेंट कवरेज प्रोवाइड करता है। तो I hope आज की आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। बाय बाय, चलती हूँ, अल्लाह हाफिज़।